हेलो फ्रेंड्स, मैं Neha अपने चैनल Neha ki cooking में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, गर्मियाँ आ गई हैं। गर्मियों में हमें ठंडी ठंडी चीज़ें खाने या पीने का मन होता है। तो हमने आज जो शरबत बनाया है वो है बेल का जूस। तो बेल का जूस हम गर्मियों में इसलिए पीना पसंद करते हैं क्योंकि जो बेल होता है उसकी तासीर बहुत ठंडी होती है। तो हम यहाँ पर bel ka sharbat बनाया है। तो चलिए हमें बेल के शरबत बनाने के लिए क्या क्या चाहिए, तो उसके लिए हमने दो बेल का जो फल होता है उसको ले लिया है और उसको धो के हमने उसको अच्छी तरीके से ले लिया है। और धोने के बाद उसको हम पहले उसका जो ये ऊपरी भाग होता है वो बहुत ज़्यादा कड़ा होता है, उसको हम किसी मोटे और बड़े जैसे लोहे या कुछ ऐसा सामान जिसे हम उसको फोड़ लेते हैं और फोड़ के उसको जो बीज का जो ये होता है उसका जो फल होता है बेल का, उसको हम ये बीज का जो अपने आप छोड़ देता है चम्मच की मदद से आप इसको निकाल लें। ये जब पक जाता है तब ये जो अंदर का जो भाग होता है वो बहुत ही आसानी से निकल जाता है बस सिर्फ चम्मच की मदद से ही। तो उसी तरीके से हम जो उसमें सभी फल है उसको सब हमने उसको अच्छी तरीके से निकाल लेना है और निकाल के एक बड़े बर्तन में हम उसको निकाल लेंगे, क्योंकि इसको हमें किसी मिक्सी में या कैसे भी इसको नहीं बनाना होता है। इसको सिर्फ हम अपने हाथों की सहायता से बिना मिक्सी और बिना किसी चीज़ की मदद से हम सिर्फ हाथों से इसको बनाएंगे। तो चलिए हम यहाँ पे जो हमारा जो दूसरा बेल है उसको भी हमने फोड़ के उसमें का जो अंदर का भाग होता है वो सब निकाल लिया है और इसमें बीज भी होते हैं, उन सबको हम इसमें निकाल लेंगे। और हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि हमें किस तरीके से इसका बीज अलग करना है और इसका जूस किस तरीके से हमें बनाना है। तो यहाँ पे हम एक चम्मच ले लेते हैं और चम्मच की मदद से हम इसमें अच्छी तरीके से इसको मैश कर लेते हैं। वैसे हमें इसको ज़्यादा मैश करने की ज़रूरत नहीं है चम्मच से, क्योंकि हम यहाँ पे हाथ से इसको मैश करेंगे। तो इसमें हमें क्या-क्या डालना है वो हम बत-, बता देते हैं आपको। आप जो ये होता है चीनी, आप यहाँ पे चीनी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद नहीं है तो आप बिना चीनी का भी इस, बिना चीनी का भी इसको बना सकते हैं। और इसमें हम आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। ऑप्शनल है, आप चाहे डालें या ना डालें, इसका आप, आप अपने आपके ऊपर है। और आप इसमें सिर्फ चीनी ही डाल के भी इसको बना सकते हैं। और हाथ से इस तरीके से इसको मैश करते जाना है और थोड़ा सा पानी डाल के, पहले आपको बिना पानी डाले ही इसको मैश करना है। उसके बाद जब थोड़ा सा मैश हो जाए उसके बाद आप इसमें पानी डालिए और पानी डालते ही आप देखेंगे कि उसका जो बीज है वो अपने आप अलग हो गया है। उसको आपको अपने हाथ से इस तरीके से जो बड़ा बड़ा होता है, जो बड़ा उसमें जाली जैसा होता है, उसको आप हाथ से ही निकाल लेंगे। फिर उसके बाद आपको एक बड़ी छन्नी का इस्तेमाल करिए। आप अगर आपके पास छोटी छन्नी है तो उससे भी आप निकाल सकती हैं, अगर आपके पास बड़ी छन्नी है तो आप उससे भी इसको छान सकती हैं। तो यहाँ पे मैंने बड़ी वाली छन्नी का इस्तेमाल किया है और उसमें जो जूस है उसका, उसमें छन्नी की मदद से इसको छान लिया है एक बड़े से बर्तन में। और जो हमारा चम्मच है उसकी मदद से हम उसको अच्छी तरीके से उसके जो सारे रस हैं उसको हम निकाल लेंगे उसमें से और थोड़ा सा पानी धोकर और हम इसमें ऊपर से डालेंगे। तो ऊपर से डालने के बाद इसमें जो एक्स्ट्रा उसका जूस रह जाता है तो वो भी निकल जाएगा और ये जो बीज है वो अच्छी तरीके से अलग हो जाएँगे। आप देख सकते हैं कि कितना कम समय में और कितना आसानी से हम अपने घर पे बेल का जूस बना सकते हैं। और आप इस तरीके से एक ग्लास में आप जो जूस है उसको निकालिए और देखिए, सर्व करिए। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद तो है ही, लेकिन ये बहुत ज़्यादा पीने में स्वादिष्ट भी है। आप इसका इस्तेमाल करें। आप इसको सुबह या शाम को ना पिएँ। आप जो बेल है उसका जूस आप दोपहर में पी सकते हैं, क्योंकि इसकी तासीर बहुत ठंडी होती है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक।